नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है वेंपायरहब.com की ओफिसील यूटूब चैनल पर और मैं हूँ आपका दोस्त अनुराग। प्रोजेक्ट कॉडिनेटर एंड सीटी प्रोजेक्ट आफिसर के पद पर भरती की अधिसूशना प्रकासित की है। तो आज हम इसे के बारे में डीटियल्स में बात करेंगे साथ ही आपको फॉर्म फिलब बे बताएंगे। तो दोस्तों आप हमारे साथ बने रहे हैं वीडि की डिगरी या फिर पीजी की डिगरी यहाँ पर जॉब लोकेशन रहने वाला है असम और इसकी लाजट टेट है 17 जनवरी 2018 को यहाँ पर एस लिमिट मांगे गई है 25 से लेकर 50 साल और इसकी ओफिसल वेब साइट है www.sb.murbanasam.in दोस्तों अगर वैकेंसी डिटेल्स की बा साथी प्रोजेक्ट ऑफिसर से 95 पोश्ट है अगर सैक्षिक योगता की बात करें तो यहाँ पर प्रोजेक्ट कॉडिनेटर के लिए master in social work with two year duration मांगा गया है इसके लिए आपको salary मिलेगी 50,000 वहीं city प्रोजेक्ट ऑफिसर के पद के लिए सैक्षिक योगता मांगे गई है bachelor of engineering in civil, computer science, IT, masters in social work, environment, किसी भी मानिता प्राप्त संस्थान से साथी आपके पास 3 साल का work experience होना चाहिए दोस्तों इसके लिए आपको salary मिलने वाली है 25,000 रुपए अगर selection procedure की बात करें तो यहाँ पर selection procedure based है performance in interview पे यानि कि दोस्तों यहाँ पर कोई भी exam नहीं होना है सिर्फ interview होना है जिसमें कि आपको सामील होना है और job को grab कर लेना है तो दोस्तों आप सवाल उठता है कि आप इस form के लिए कैसे apply करोगे तो दोस्तों इस form के लिए apply करने के लिए आपको सबसे पहले हमारे website पे चला आना है हमारे website का link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा दोस्तों आप हमारे website पे आए इस vacancy से related सारे details को अच्छे से पढ़िए उसके बाद इसके official notification को first link पे click करके download करके पढ़िए उसके बाद ही apply करें second link पे click करके आपको apply करने के लिए simply click करना है second link पर और दोस्तों जैसा कि आप देख रहे है application form का format आपको दिया हुआ है इससे आपको simply print out कर लेना है और सारे details को fill up करके आपको simply क्या करना है आपको सारे details को fill up करके application form में आपको इस address पे भेज देना है 17 जनवरी 2018 से पहले तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको सारी बाते समझ में आ गई है आपको form fill up करने का तरीका समझ में आ गया है साथ ही आपको सारी vacancy details समझ में आ गई है अगर अभी भी कोई doubt बचा है तो आप simply comment करके पूछ सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like कर दें अपने दोस्तों के साथ facebook पे और whatsapp पे share कर दें हमें support करने के लिए साथ ही हमारी चैनल को subscribe करना ना बोले दोस्तों हम मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए vacancy और इसके form फिलप के टिटोरिल के साथ तब तक के लिए जैहिंद वंदे मातरम